दोस्तों, समुद्र में मिलने वाले कंटेनर आपको करोड़पति भी बना सकते हैं और जब भी लोगों को ऐसे कंटेनर समुद्र में दिखते हैं तो तुरंत इसे बांधकर किनारे पर ले आते हैं। हाल ही में गुजरात में आए तूफान के रुकने के बाद समुद्र के किनारे पर ऐसा ही कंटेनर मिला था, जिसको खोलने के बाद इसमें लाइफ बोट और पासपोर्ट जैसी चीजें मिली थी। लेकिन कई बार इन कंटेनर को खोलने पर इनमें iPhone और महंगा सामान भी निकलता है। तो क्या जिस कंपनी का सामान गिरता है वो इसको वापस लेते नहीं आती? चलिए जानते हैं। दोस्तों, पानी के जहाजों में हजारों कंटेनर रखे होते हैं, जिनमें से कुछ तूफान के चलते पानी में गिर जाते हैं। ऐसे में ये जहाज इनको कभी वापस नहीं उठाता है और गिरे हुए कंटेनर में से ज्यादातर डूब जाता है और कुछ कंटेनर जिन लोगों के हाथ लग जाते हैं उन्हीं के हो जाते हैं। ऐसे में जिस कंपनी का सामान गिरता है उसको हर्जाना जहाज भेजने वाली कंपनी को देना पड़ता है।